मधुबन के बाबा मधुबन के बाबा मुरली वाले आपका क्या कहना आपका क्या कहना आज 9 अगस 2021 के बाबा के सकार मधु महवाक के सुनेंगे उससे पहले आप सभी भाई भाईनों की जानकारी में यह बात बताना चाहते हैं कि बाबा के बहुत ही सुन्दर सुन्दर योग के गीतों का एक कोलेक्शन बनाया है जो भी भाई भैन दिन में अपना कारे करते हुए इन गीतों को सुनते रहेंगे तो भी हमारी अवस्था बनती है तो आप सभी भाई भैने डिस्क्रिप्शन में बताएगे लिंक के अंसार उस गीतों की लड़ी को सुन सकते हैं अपना योग अप्यास बढ़ा सकते हैं, करम करते हुए उनको सुनते सुनते अपनी स्थिती बना सकते हैं, तो आप सभी उनको जरूर सुनें, क्योंकि एक ही जगा पर अच्छी अच्छी गीतों का कलेक्शन तो हमें निर्विग्न बना देता है, हमें एफ़र्ट नहीं करने पर तो आप सभी उनको उस कलेक्शन को सुन सकते हैं, बहुत ही मधूर गीतों का कलेक्शन है, तो आएं अब मुर्ले सुनते हैं, आज 9 अगस की मुर्ली है, मिठे मिठे बाप दादा बोले मिठे बच्चे, बाप और दादा की भी वंडरफुल कहानी है, बाप जब दादा में प्रवेश करें तब तुम ब्रह्मा कुमार कुमारी वर्से के अधिकारी बनो। बाबा ने कहा कि मिठे बच्चे बाप और दादा की भी वंडरफुल कहानी है। देखो बाबा ने प्रशन का पूछा है कि ड्रामा निश्चित है ये बच्चे जानते हैं लेकिन ये जानते हुए भी कि ड्रामा का सीन चेंज नहीं हो सकता फिर भी बच्चों को कौन सा लक्ष रखना है ये बहुत बड़ी बात है ये तो हम डिस्टरब हो जाते कि ड्रामा म कि पुरुशार्थ कर गेल्प करने का अर्थात विनाश के पहले बाप की याद में रहे करमादीत बनने का लक्षे अवश्य रखना है. कर्मा तीत अर्थात आइरन एज्ड ए गोल्डन एज्ड बनना पुर्शार्थ का यही थोड़ा सा समय है इसलिए विनाश के पहले अपनी अवस्था को अचल अडोल बनाना है बाबा कहते विनाश से पहले टाइम बहुत थोड़ा है अब तो अब हमें अपनी अवस्था को बनाना है ओम शांती ओम शांती बाबा कहते यह दोनों कौन कहते हैं दो बार ओम शांती बोला दोनों ने कौन को किस किस ने कहा तो बाबा कहते एक था बाबा एक था दादा बाबा कौन और दादा कौन एक शिब बाबा और एक ब्रमा बाबा बाबा केते कहानी सुनाते है ना एक था राजा एक थी रानी अब यह फिर है नहीं बातें इसमें एक था बाबा एक था दादा बाबा केते एक बाबा एक दादा तुम कहेंगे पांच जार वश पहले भी एक था शिप बाबा और दूसरा था ब्रह्मा दादा अब शिप के बच्चे तो सब हैं सभी आत्माएं एक बाप की संतान हैं वह तो है ही हैं ब्रह्मा के बच्चे ब्रामन भी थे प्रजापिता ब्रह्मा की संतान ब्रह्मा कुमार कुमारियां थे उनको कौन पढ़ाते थे ब्रह्मा कुमार कुमारियों को शिव पाबा प्रजापिता ब्रह्मा के ये ब्रह्मा कुमार कुमारियां धेर बच्चे हैं न ब्रह्मा कुमार कुमारियां मानते हैं कि बरोबर हम शिव बाबा के बच्चे भी हैं और पोत्रे भी हैं शिव बाबा के बच्चे तो सभी आत्माई हैं और हम खास क्या हैं हम डबल रोल प्ले कर रहें हम बच्चे भी और पोत्रे भी हैं बच्चे तो हैं ही, अब पुत्रे वने हैं, ब्रम्मा द्वारा दादे से वर्षा लेने, अभी तुमको दादे से वर्षा मिलता है, जिसको शिव बाबा कहते हैं, परंतु ब्रम्मा कुमार कुमारियां होने कारण, उनको हम दादा कहते हैं, देखो शिव बाबा यानि कि और ब्रम्मा की आगे मुखवन शावली हम तो ब्रम्मा हमारा पिता हुआ और शिव बाबा हमारा क्या हो गया ग्रेंट फादर हो गया दादा हो गया तो बाबा केते है वर्सा दादे का है ब्रम्मा दादा का नहीं इसमें ब्रमा दादा अर्थाथ बड़ा भाई वावके तो उसका नहीं है एक तरह से वो हमारा पिता भी है और हमारा बड़ा भाई भी है क्योंकि शिवक की संतान है आत्मा तो है आत्मा रूप में वो हमारा बड़ा जेष्ट ब्रदर हो गया ज्रेश्ट भाई हो गया तो इसमें दादा का भाई के रूप में वर्णन है कि बाबा केते ब्रह्मा दादा का नहीं बैकुंट वासी बनने का वर्षा उस बाप से मिलता है आधा कल्प वर्षा पाते हो फिर तुमको श्राप मिलता है रावन से नीचे उतरते आते हो जैसे की ग्रहचारी बैठती है नीचे उतरने की बाबा केते अभी तुम बच्चे समझते हो क्या समझते हो कि हमारी ग्रहचारी राहू की दशा पूरी हुई राहू की दशा है सबसे बुरी उंच थे उंच ब्रसपती की दशा फिर रहू की दशा बैठी तो पांच विकारों के कारण हम काले हो गए अब फिर बाब कहते हैं क्या कहते हैं दे दान तो छूटे ग्रहन इन विकारों का दान देना है तो ग्रहन छूटेगा तो ग्रहचारी छूटेगी जो में दुख देती है बाबा केते है तुम्हारी बात उन्होंने फिर सूरे चंदरमा का ग्रहण समझ लिया है ग्रहचारी तो हम पर बैठती है हम ही चंदरमा की तरह कलाएं हमारी कम होती है तो बाब केते है तुम्हारी बात है लेकिन एक्जाम्पल संसार ने सूर्य और चंदरमा का ग्रहन समझ लिया है जब ग्रहन लगता है तो दान मांगते है यहां बाप तुमको कहते हैं कि पांच विकारों का दान दो तो ग्रहचारी उतर जाएगी इन विकारों से ही तुम पापातमा बने हो मुख्य है देह अभिमान पहले ऐसे सतो परधान थे फिर सतो रजो तमो बने हैं चुरासी जन्म लिये हैं यह तो पक्का निश्चे है बरोबर देवताएं ही चुरासी जन्म लेते हैं पहले उनों को ही वर्षा मिलना चाहिए बाप से गाया भी जाता है कि आतमाएं परमातमा अलग रहे बहुकाल बाप कहते हैं पहले पहले तुमको सत्यूग में भेजा था फिर अभी तुम ही आकर मिले हो आगे तो सिर्फ गाते थे उनका ये थार्थ अर्थ अभी बाप बैट समझाते हैं सभी वेद, शास्त्र, जब, तब, स्लोगन, आदी जो भी हैं सबका सार बाप बैट समझाते हैं चक्र तो बिल्कुल सहज है अभी कल्यूग और सत्यूग का संगम है लडाई भी सामने घड़ी है यह भी तुमको निश्चे है क्या निश्चे है कि सत्यूग की स्थापना होती है कल्यूग में जितने भी हैं उन सब के शरीर खलास हो जाएंगे बाकी आतमाई पवित्र बन हिसाब किताब चुक्तू कर जाएंगे बाबा केते यह सब क्यामत का समय है आतमाई शरीर छोड़ चली जाएंगी सिर्फ तुम थोड़े से तुम्हारे में भी कितने हैं जो निश्चे बुद्धी होते जाते हैं निश्चे बुद्धी विजयनती फिर जाकर विश्णू के गले की माला बनेंगे एक है रुद्राक्ष की माला और दूसरी है रुंड माला उस रुन्ड माला में छोटी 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 शकल होती है यह निशानी है हम आत्माई ही आकर फिर बाब के गले की माला के दाने बनेंगे फिर यहां आएंगे नमबर वार माला आठ की भी है, एक सो आठ की भी है और सोला हजार एक सो आठ की भी है बाबा कहते हैं अब 16,000 हैं या 5, 10,000 हैं उनका कोई हिसाब नहीं निकाला जाता यह मालाएं गाई जाती हैं बाबा कहते हैं यह सब तुम क्यों विचार करते हो इतना क्यों सोचते हो बाब कहते हैं जितने भी राजाएं कल पहले सत्यूग तृता में बने थे उतने ही बनेंगे सो बने या दो तिन सो बने या पूछना नहीं है बाब कहते हैं तुम जितना नजदीक आते जाएंगे तो यह सब समझ जाएंगे आज हम यहां है कल विनाश होगा फिर सत्यूग में थोड़े से देवी देवता होंगे बाद में वृध्धी को पाते हैं सत्यूग के असार भी दिखाई पड़ते हैं बाकी लाखों जाकर रहेंगे फिर लाख रहें या नौ-दस लाख रहें अकुरेट नहीं कह सकते हाँ तुम जब accurate संपूर्ण बनने के लाइक बनेंगे तब तुमको और जास्ती सक्षातकार होता जाएगा बाबा कैते जब आपकी ये वस्ता बनती जाएगी आपको ये clarity आती जाएगी बहुत clear vision आपको आएंगे जिसको बाबा ने कहा कि जास्ती सक्षातकार होगा जैसा होगा accurate आपको वो चीजें पता चलती जाएगी अभी तो बहुत कुछ समझने का समय पड़ा है बहुत सक्षातकार करते रहेंगे लड़ाई की तयारियां भी बहुत होती रहती है सब चीजें महंगी होती जाएंगे विलायत में भी अब खूब टेक्स आदी लगते रहेंगे बहुत बहुत महंगाई होकर फिर एकदम सस्ताई हो जाएगी सत्युग में कोई चीज पर खर्चा नहीं होगा सब खानिया आदी भरपूर हो जाएंगी नई दुनिया में वैभव बहुत होते हैं लक्षमी नराइन के पास बहुत वैभव थे श्रीनाथ द्वारे में मूर्तियों के आगे भी कितने वैभवों का भोग लगाते हैं वहां बहुत माल बनाते हैं और खाते रहते हैं कहेंगे हम देवताओं को भोग चड़ाते हैं कहेंगे देवताओं को भोग नहीं लगाएंगे तो वह नाराज हो जाएंगे बाबा कहते हैं अब इसमें नाराज होने की बात ही नहीं तुम कोई पर नाराज नहीं होते हो जानते हो ड्रामा अनुसार यह विनाश होना ही है कल्यूग से बदल कर सत्यूग होगा हम ड्रामा को समझते हैं कि ड्रामा अनुसार अभी नया चक्र शुरू होना है तुम भी ड्रामा के वश हो ड्रामा अनुसार बाप भी आया हुआ है ड्रामा में एक मिनट भी नीचे उपर नहीं हो सकता जैसे बाबा आया तुमने देखा कल्प बाद भी हूब हूँ ऐसा होगा शास्त्रों में तो कल्प की आयू लंबी लिख दी है अभी तुम बच्चों की बुध्धी में है कि बरूबर विनाश सामने खड़ा है अभी तुम गैल्प कर रहे हो जानते हो बाब को याद कर हमको कर्मा तीत अवस्ता को जरूर पाना है अर्थात आईरन एज से गोल्डन एज बनना है अभी अगर पुरुशार्स नहीं करेंगे तो पदभरष्ट हो जाएगा पाबा केते हे आतमाए अभी तुम पतित बन गई हो यह भी जानते हो तो बहुत किस्म के आएंगे जो और धर्म में बदली हो गए हैं वैं निकल कर आते रहेंगे आकर अपना पुरुशार्ट करते रहेंगे बाप से वर्षा पाने के लिए ब्रामन धर्म में आकर फिर देवता धर्म में आएंगे ब्रामन धर्म में नहीं आएंगे तो देवता धर्म में कैसे आएंगे देवता बनने के लिए पहले ब्रामन बनना जरूरी है ना पाबा केते ब्रामन दिन प्रति दिन वरिधी को पाते रहेंगे देखेंगे विनाश सामने आ गया है यह तो ठीक कहते हैं फिर वृध्धी होती जाएगी ब्रामनों का जाड वृध्धी को पाकर फुल हो जाएगा फिर वापिस जाएगे देवताओं का जाड बढ़ेगा बाबा कहते अभी तुम संगम पर राज योग सीख रहे हो इस संगम को कल्यानकारी युग कहा जाता है संगम का ही गायन है गंगा सागर का मेला दिखाते हैं न बाबा कहते हैं वे सब है भक्ती मार्ग का और यह है ग्यान सागर और ग्यान सागर से निकली हुई ग्यान गंगाई ग्यान सागर से पतित पावन अक्षर लगता है वैं समझते हैं पतित पावनी गंगा है और फिर गंगा में स्नान करते ही आते हैं यह नदियां तो सत्यूग से लेकर चलती आती हैं आज कल तो नदियां भी कहां कहां डुबो देती हैं प्रकर्टी भी तमोप्रधान, सागर भी तमोप्रधान हो पड़ा है सागर थोड़ी सी उचल खाएगा तो सब कुछ खलास कर देंगे सत्यूग में सिर्फ हम थोड़े ही भारत में रहते हैं यमुना के कंठे पर देली परिस्थान थी फिर बननी है बाबा केते हैं सत्यूग में थोड़ी ही जीवा तमाय रहती है फिर धीरे धीरे आते जाते हैं अभी है कल्यूग का अंत कितने धेर मनुष्य हो गए हैं बेहद का नाटक है बाबा केते हैं जिसको अच्छी रीती समझना है भल कोई अपने को एक्टर समझते भी है परंतु कल्प पांच हजार वर्ष का है ये किसी को पता ही नहीं है यहां 84 जन्म कहां 84 लाख बाब केते हैं अभी तुम रोशनी में हो तुमको बाब से वर्षा मिलता है बाब केते हैं मन मना भव बाब को याद करना है शिव भगवान वाच प्रिश्न थोड़े ग्यान का सागर है भगवान की महिमा में और देवताओं की महिमा में बहुत फर्क है बाब जो नहीं रचना रचते हैं उनकी महिमा है सर्वगुन संबन निर्विकारी निर्हंकारी रचना रचते हैं बाब बाब कते अभी तुम ऐसे बन रहे हो वियार इंदा प्रोसेस हम बन रहे हैं ऐसे हमारा जो लास्ट फुल और फाइनल प्रडुक्ट होगा वो कौन सी स्थिती होगी सर्वगुन संबन बाप की महिमा और इनकी महिमा में रात दिन का फर्क है यह राज योग है ना गाया भी जाता है क्या गाते हैं कि भगवान रायोग सिखलाते हैं और कोई नहीं सिखलाता वह है निराकार तो जरूर निराकार से साकार में आना पड़े सिखाने के लिए कैसे आएगा बच्चों के लेवल में आएगा लॉकिक में भी एक टीचर बच्चों के लेवल पे आके child-centered education हमारी policy है ना, तो ऐसे ही बाबा की भी है, child-centered हम बाबा के बच्चे हैं, हमारी सित्य के अनुसार बाप हमारे लेवल के अनुसार समझाता है तो हम शरीरों में फसे हैं तो बाबा को भी शरीरों से communicate करने के लिए, बाद चीद करने के लिए शरीर में ही तो आना पड़े ना तो बाबा कहते हैं तो जरूर निराकार से साकार में आना पड़े, भगवान की इतनी महिमा है तो जरूर आना पड़े उनका जन्म दिव्य अलोकिक है कैसे है? उनका जन्म दिव्य अलोकिक है और किसी का दिव्य जन्म नहीं गाया जाता यह भी बच्चों को समझाया है एक होता है लोकिक बाप दूसरा है पार लोकिक बाप जिसको भगवान कहयाद करते हैं लौकिक बाप हमारा बायलोजिकल फादर शरीर का पिता पारलौकिक बाप जिसको हम भगवान कहते हैं और तीसरा है अलौकिक बाप बाप कहते है यह फिल वंडर्फुल बाप है यह अलौकिक जब पारलोकिक बाप बच्चों को अडॉप्ट करते हैं बीच में यह अलोकिक आ जाता है अलोकिक का रोल क्या है? कि क्योंकि भगवान शरीर की दुनिया में साकारी तन में आएगा वो अलोकिक बाप होगा, मिडल मैन होगा आत्मा का परमात्मा से मिलन कराने वाला तो बाब कहते हैं यह वंडरफुल बाब है प्रजा पिता ब्रह्मा के कितने धेर बच्चे हैं शिव बाबा आकर ब्रह्मा द्वारा तुमको अपना बनाते हैं कितने ब्रह्मा कुमार कुमारियां बनते हैं लौकिक बाप को तो करके आठ दस बच्चे होंगे अच्छा शिप बाबा भी है पारलौकिक बाप उनके तो अनेक बच्चे है क्योंकि सभी आतमाई कहती हैं कि हम सब ब्रदर्स हैं तो फादर तो एक ही हुआ अब इस संगम पर फिर अलौकिक बाप मिलता है यह ज्यान तुमको वहाँ नहीं रहेगा प्रजा पिता ब्रह्मा बाप मिलता ही तब है जबकि बाप आकर नई सुष्टी रचते हैं तो यह अलौकिक जन्म हुआ न इनको कोई समझ नहीं सकते जो बाबा के बच्चे हैं जो कल्प पहले समझे थे बाबा के थे वो ही समझ सकते हैं वह अलौकिक वह पारलौकिक और यह संगम युग अलौकिक बाप लौकिक बाप तो सत्युक से लेकर होते आए हैं शरीरों के पिता तो होते ही आए हर जन्म में आत्मा का अलग पिता था अलग शरीर था तो पारलोकी के बाप को वहां को याद नहीं करते भगवान को याद ही नहीं करता वहां होता ही एक बाप तो कि सुख़ की दुनिया है भगवान का किसी को पता ही नहीं हे भगवान हे परमात्मा कहकर याद नहीं करते फिर दौापर में जब भक्ती मार्ग शुरू होता है तो बाप दो होते हैं कौन से बाप? बगवान जिसको हम पारलोकिक के कहते हैं कि पार दुनिया में रहने वाला है तो बाबा कहते हैं तब दो बाप होते हैं और संगम पर तीन बाप हैं प्रजा पिता ब्रह्मा भी अभी मिलता है अलोकिक बाप ना तो बाबा केते हैं अभी तुम उनके बने हो जानती हो ये अलोकिक बाप है अभी तुम इन बच्चों इन बातों को अच्छे रीती जानते हो और याद करते हो क्या याद करते हो अपनी को आत्मा समझ बाप को याद करो सत्यूग में याद करने की धरकार ही नहीं दुख में पारलोकिक बाप का सब सिम्रन करते हैं यह तो बिल्कुल सहज बात है सत्यूग तुरेता में एक बाप होता है दौपर में दो बाप होते हैं और इस समय तुम अलोकिक बाप के बच्चे बने हो, जिस द्वारा तुम वर्सा लेते हो, तुम बच्चे ही ब्रामन बनते हो, जो फिर देवता बनेंगे, विनाश भी तुमारे को ही देखना है, जो तुम इन आखों से देखेंगे, बॉम्ज छोडेंगे, मनुष्य तो मरें जापान में भी बॉम्ब छोड़ा, देखा न, कैसे मनुष्य मरे, हिरोश्यमा नागा साकी में, तो अभी तक वह वहां पर ऐसी जनरेशन्स पैदा हो रही है, जिन में कोई न कोई कमी है, बाब केते, अब यहां लड़ाईयां लगती रहती है, खुद भी कहते हैं, हम बॉम्ब में तो चप्ती में, मीन सेकेंड में सब खलास हो जाएगा, चिंगारी लगती है तो शेहर नश्ट हो जाते हैं, यह तो बॉम्ब हैं, बाब केते, आग भी लगनी हैं, तुम बच्चे जानते हो, बाप आई ही हैं स्थापना और विनाश कराने, तो जरूर यह सब होगा, बाबा कहते हैं, पुरुशार्थ करने का अभी समय है, माया घडी घडी तुम्हारा बुद्धियोग तोर देती है, अजुन तुम अडोल सिर कहां बने हो, कहते हैं बाबा, माया के तुफान बहुत आते हैं, आते हैं ना हम बच्चों को, कोई तो सारे दिन में गंटा आदा भी याद नहीं करते, बाप कहते हैं तुम कर्म योगी हो, आठ गंटा तो ये सिवा करेंगे, आठ गंटा याद कर सको, इतना पुरुशार्थ करने हो, याद करते रहने से विकर्म विनाष होते जाएंगे, इसको हुई योग अगनी कहा जाता है, यह है मेहनत गरस्त वेवार में रहते हुए सिर्फ याद करना है यह भी बाबा बतलाते हैं कि जिनोंने गरस्त छोड़ा है बच्चे बने हैं वह भी इतना याद नहीं करते हैं घर में रहने वाले और ही जास्ती याद करते हैं अरजुन और भील का भी मिसाल देते हैं न मेहनत है बाप को याद करना और चक्र को समझना है महाभारत लड़ाई भी जरूर लगेगी सत्युग में थोड़ी लगेगी तो तुम बच्चों को अंधो की लाठी भी बनना है सब को रास्ता बताना है कि बाप को याद करो चक्र को याद करो स्वधर्शन चक्रधारी बनो अच्छा मीठे मीठे सिकिलदे बच्चो प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रुखानी बाप की रुखानी बच्चो को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा जी को दिलवा जान सिक्वा प्रेम से नमस्ते ओम शान्ती प्यारे बाबा मीठे बाबा मेरे बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा याद का अभ्यास बढ़ाना है गफलत नहीं करनी है और सेकिन पॉइंट है यह ड्रामा बिलकुल एक्यूरेट बना हुआ है इसलिए किसी पर भी नाराज नहीं होना है निश्चे बुध्धी बनना है और बावा ने हमें वर्दान दिया है कि दिल में सदा एक राम को बसाकर सची सेवा करने वाले माया जीत विजाई भव हनुमान की विशेष्टा दिखाते हैं कि वे सदा सेवाधारी महावीर था इसलिए खुद नहीं जला लेकिन पूँच द्वारा लंका जला दी तो जहां भी जो भी सदा सेवाधारी हैं वही माया के अधिकार को खत्म कर सकते हैं जो सेवाधारी नहीं वह माया के राज्य को जला नहीं सकते हनुमान के दिल में सदा एक राम बसता था तो बाप के सिवाए और कोई दिल में ना हो अपनी देह की स्मृति भी ना हो तब माया जीत विजाई बनेंगे स्लोगन जैसे आत्मा और शरीर कंबाइंड है ऐसे आप बाप के साथ कंबाइंड रहो स्लोगन जैसे आत्मा और शरीर कंबाइंड है ना इनको अलग नहीं कर सकते ऐसी बाबा करते आप और बाप के साथ कम्बाइंड रहो ओम शान्ती